हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ टाइड के इस काइंड ऑफ डिटर्जेंट पोड का review, यानी कि एक डिटर्जेंट टाइप ही है ये, कपड़ों की बेहतरीन धुलाई के लिए इसे यूज़ किया जाता है। फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताती हूँ कि ये आ, आपके को परचेज़ करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो फर्स्टली आप देख लीजिए टाइड मैटिक का है, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है इम्पोर्टेड फ्रॉम जापान, तो ये जापान की आइटम है और for front load and top load दोनों washing machine के लिए बेस्ट है, दोनों में ही आप यूज़ कर सकते हो। नॉर्मली अगर हम टॉप लोड या फ्रंट लोड के डिटर्जेंट या लिक्विड लेने जाते हैं तो उनका अलग अलग टेक्सचर, अलग अलग फॉर्म रहती है, प्राइजेस भी डिफरेंट होते हैं, बट ये जो है वो दोनों में ही यूज़ हो सकता है। और ये एक न्यू डिज़ाइन फॉर्मूले के साथ आता है, because ये जो लिक्विड होता है ना हम यूज़ करते हैं जब भी washing machine में डालने के लिए, तो उसी का एक फॉर्मेट है, बट न्यू फॉर्मूले के साथ बना दिया गया है। कोड आता है 4in1 quality के साथ, तो यहाँ पर मेंशन है कि इसके अंदर क्या क्या क्वालिटी है। रिमूव स्टेन, ये आपके कपड़ों के जो भी स्टेन होते हैं हैवी स्टेन को भी रिमूव कर देता है, साथ ही साथ ये आपके कपड़ों को फ्रेश करता है, मतलब एक रिफ्रेशिंग सा लगता है, अच्छा लगता है। और आपके वाइट कपड़ों को नॉर्मली अगर उनके ऊपर कोई स्टेन है तो उसको रिमूव कर देता है और वाइट कपड़ों को भी अच्छे से वाइटन करता है, और आपके अगर कलरफुल कपड़े हैं तो उनको ब्राइटन करता है। तो इसका मतलब है कि ये कपड़ों का कलर बिल्कुल भी नहीं जाएगा इसको यूज़ करने के बाद। एंड कुछ इस तरह की पैकिंग में ये मुझे 18 पॉड मिले हैं और कुछ इस तरह का अंदर पाउच मिल जाता है इसके, जो कि इसके अंदर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से पॉड दिए गए हैं। 18 पॉड मिले हैं 450 रुपीज़ में, जो कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा सा आउट ऑफ बजट हो जाता है, क्योंकि मैं इसे काफ़ी टाइम से परचेज़ करने का सोच रही थी, लेकिन इसके जो है ना कभी भी मुझे इस पर डिस्काउंट नहीं दिखा। लेकिन अब जाके, मतलब एक साल से मैं इसको परचेज़ करने का सोच रही थी, अब जाके मुझे इस पर डिस्काउंट दिखा तो मैंने इसे मंगवा लिया। मैं बड़ी कंजूस हूँ, क्या करूँ। तो आप ये देख सकते हैं कुछ इस तरह का ये पॉड रहता है एक, और लेकिन इसको यूज़ करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है, तो वीडियो में मैं आपको अच्छे से क्लियर कर दूंगी इसको मैंने यूज़ किया एंड यूज़ करने के बाद किस तरह से यूज़ किया एंड इसके बाद रिजल्ट कैसे थे। तो कुछ इस तरह के पैकिंग में आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाइट कलर का इसका जो सेक्शन बना हुआ है, यहाँ पर वाइट डिटर्जेंट है, यहाँ पर डार्क ब्लू है और इसके बैक साइड में ये फुल जो है लाइट ब्लू है। तो ये वाला तो डिटर्जेंट है जो कपड़ों की बेहतरीन धुलाई के लिए यूज़ किया जाता है। वाइटन है जो कि आपके कपड़ों के स्टेन को रिमूव करता है। जो डार्क ब्लू है ये आपके कपड़ों को जो ब्राइटन कलर रहता है उस कलर को एज it is maintain करने में काफ़ी हेल्प करता है। और इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो यहाँ पर कुछ मेंशन नहीं है और मुझे डिटर्जेंट के इंग्रेडिएंट्स के बारे में इतनी ज़्यादा नॉलेज भी नहीं है, बस मैं यूज़ करती हूँ, उसके बाद कपड़े अच्छे से धुल रहे हैं तो ओके है, नहीं है तो भैया नहीं है, मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर क्लियरली मेंशन है कि बच्चों की पहुँच से दूर रखें। अगर आपने इसे यूज़ किया है और गलती से आपने इसे गीले हाथों से यूज़ कर लिया और उसके बाद आईज़ के ऊपर बिल्कुल भी हाथ ना लगाएं, बिल्कुल भी अपनी स्किन पर हाथ ना लगाएं, अदरवाइज़ आपकी स्किन इरिटेट हो सकती है, बर्निंग हो सकती है, प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये चीज़ का ध्यान रखना है। जब भी आप इसे पैकेट से रिमूव करें तो आपके हाथ ड्राई होने चाहिए, बिल्कुल सूखे होने चाहिए, गीले नहीं होने चाहिए। अगर गीले हाथों से आपने इसे यूज़ किया, एक तो निकाल लिया और दूसरे जो पॉड है उनके ऊपर गीला हल्का सा भी रह गया तो वो अंदर अंदर डिजोल्व हो जाएंगे और जो आपका जितना भी पॉड है ना वो सारा का सारा लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिए। तो कुछ इस तरह से आपको पोड को निकालना है, आपको अपनी washing machine में कपड़ों को नहीं डालना है, पहले ये डालना है, उसके बाद आप अपनी washing machine में कपड़ों को डालिए। एंड उसके बाद जो टाइमर वाइमर लगा रहता है उसके बाद आप टाइमर वगैरह सेट करके इसे वॉश करने के लिए कर दीजिए। तो मैंने इसे जैसे ही यूज़ किया तो मैं काफ़ी देर तक मशीन के सामने बैठी रही, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने एक घंटे का टाइम लगाया, ये ना हो कि कहीं मेरे कपड़ों की अच्छे से धुलाई ना और मैं दोबारा से टाइम लगाऊं, फिर दोबारा से पानी वेस्ट हो, इलेक्ट्रिसिटी वेस्ट हो और फिर मुझे दोबारा डिटर्जेंट डिटर्जेंट वगैरह डालना पड़े। तो मुझे बहुत ज़्यादा डाउट लग रहा था कि ये छोटा सा छोटा सा पोड क्या करेगा कपड़ों की धुलाई, मेरे साढ़े सात किलो की washing machine है उसमें क्या ही धुलाई कर लेगा। बट मैंने काफ़ी देर तक वेट किया, कोई झाग नहीं बन रही थी, मुझे इतना माइंड हो रहा था कि नहीं ये मुझे नहीं लगता कि काम करेगा, बिल्कुल भी काम करेगा। बट जब मेरे कपड़ों का टाइमर ख़त्म हो गया, मैंने कपड़ों को निकाला तो सच में पहले तो खोलते ही इतनी अच्छी फ्रेगनेंस आई ना, खोलते ही washing machine का। उसके बाद जैसे ही मैंने कपड़ों को एक एक करके देखा तो सच में जो कपड़े थे वो अच्छे से क्लीन हो गए। अगर किसी कपड़े पे स्टेन था हल्का, वैसे तो मेरे घर पे छोटे बच्चे नहीं है इतने जो बहुत ज़्यादा मैले करे, बट हल्का फुल्का स्टेन था तो वो भी रिमूव हो गया। तो मैं अगर बात करूँ तो मैं इसको रिकमेंड करती हूँ। थोड़ा सा बजट ये क्रॉस कर जाता है बट बट ठीक है। आ, अगर हम इसके review की बात करें तो ये बिल्कुल काम करने वाला प्रोडक्ट है, यूज़फुल है, फ्रेगनेंस इतनी ज़्यादा कपड़ों की अच्छी आ रही थी और कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैंने खुद अपने पैसे भर के परचेज़ किया है भैया, मैं आपको हॉनेस्टली बताऊंगी। बजट को क्रॉस करता है बट क्वालिटी वाइज बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, आप यूज़ कर सकते हो। एंड इसके साथ साथ ये जो इसका कंटेनर है वो रीयूज़ भी हो जाता है, आप इसके अंदर कुछ भी डाल के रख सकते हो, कोई डिटर्जेंट डाल के रख सकते हो या कुछ भी। मैं तो सोच रही हूँ मैं इसमें पौधे लगा दूंगी, काफ़ी अच्छा रहेगा। इसका ये टैग वैग उतार के ना इसमें पौधा लगा दूंगी, बहुत अच्छा लगेगा। एंड अगर मैं एक और चीज़ बताऊँ ना, जैसे कि हम नॉर्मली जो मैं डिटर्जेंट लिक्विड या detergentpowder यूज़ करती हूँ अपने कपड़ों की धुलाई के लिए, वो भी बहुत अच्छा है, मैंने आप लोगों के साथ review भी शेयर किया हुआ है। उसके अकॉर्डिंग ये डबल प्राइस महंगा है। उसके अकॉर्डिंग नॉर्मली मैं एक डिटर्जेंट यूज़ करती हूँ, जो भी करती हूँ, Tide का ही लगा लीजिए, अगर मैं करती हूँ तो वो वन के जी जो मुझे पड़ता है वो पड़ता है कुछ वन एटी फाइव के नियर अबाउट या टू हंड्रेड के नियर अबाउट। अगर मैं ये बात करूँ, और वो वन के जी जो है मेरा वन मंथ ईजीली चल जाता है, नहीं तो पच्चीस दिन तो आराम से चल जाता है। बट ये साढ़े चार सौ रुपये का सिर्फ अठारह दिन चलेगा, वो भी रेगुलर कपड़े धुलने पर। और मुझे लगता नहीं कि ये बजट में है, बट क्वालिटी वाइज ओके है, तो मैं इसे रिकमेंड करती हूँ। आप लोगों का बजट है तो आप इसे परचेज कर सकते हो, बट बी सेफली यूज़ करना। एंड ये था मेरा हॉनेस्ट review. I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and thank you for watching. मेरी ऐसी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye.